हेलो दोस्तों, अगर आप ओएस क्लास प्लेटफॉर्म को यूज कर रहे हैं और आप अपनी ओएस क्लास थीम को अपडेट करना चाहते हैं लेकिन आपको नहीं पता ओएस क्लास थीम को अपडेट कैसे करना है, तो आज की इस वीडियो में आप जानेंगे OS class theme OS class theme को अपडेट करने का तरीका। तो दोस्तों, जैसा कि आप ये वेबसाइट देख रहे हैं post ads free India dot com, ये मेरी वेबसाइट है post ads free India dot com. इसी को मैं थीम को अपडेट करने वाला हूं क्योंकि मुझे अपडेट का नोटिफिकेशन मिला हुआ है, तो मैं इस थीम को अपडेट करूंगा। तो अपडेट करने से पहले हमें क्या करना है, तो सबसे पहले दोस्तों अपडेट करने से पहले आप अपनी वेबसाइट का फुल बैकअप ले लें, मतलब फुल वेबसाइट बैकअप लेने के बाद ही थीम अपडेट करें, क्योंकि कभी किसी तरह की दिक्कत होगी तो आपका बैकअप आपको काम आ जाएगा। तो अभी मैं यहाँ पर <clears throat> update theme को अपलोड करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर ये अपडेट थीम, थीम जो है मैंने डाउनलोड कर लिया है अपडेट आने के बाद। अब यहाँ पर आप चाहें तो अपलोड पर क्लिक करके भी आप अपने अपडेट थीम को अपलोड कर सकते हैं। फिलहाल मैं इस तरीके का यूज नहीं करूँगा। तो मैं अब क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर एक थीम एक्टिव करने वाला हूँ। आपके पास ध्यान रहे दो थीम होनी चाहिए, फिर ही आप इस तरह से अपडेट कर पाएंगे। तो आप एक थीम अपने थीम पैनल में रखें। तो दोस्तों, मैंने जैसे ही उस थीम को एक्टिव किया तो मेरी वेबसाइट का लुक बिल्कुल चेंज हो गया, आप देख सकते हैं। अभी कैसे मेरी वेबसाइट शो हो रहा था आपने ध्यान दिया होगा। और अभी मैंने दूसरी थीम को एक्टिव कर दिया है। अब जैसे ही दूसरी थीम को एक्टिव किया है तो फिर से आपको admin panel OS class admin panel में ले चलता हूँ। अभी आप देखेंगे तो थीम अपडेट का ऑप्शन अब मुझे मिलेगा। तो यहाँ पर आते हैं तो दोस्तों अब तो दोस्तों अभी हम आ जाते हैं थीम वाले ऑप्शन में। तो यहाँ पर अभी मैंने देखिए ये वाली थीम जो है Veronika OS class theme update करने के लिए भी यहाँ ऑप्शन शो हो रहा था। आपको अपडेट पर क्लिक करना है और अपडेट नाउ पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अपडेट नाउ पर क्लिक करते ही आपका प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाता है। ये डाउनलोड हो रहा है और साथ ही अपडेट भी हो रहा है। तो इसको हम एक्टिव होने देते हैं, थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों। तो अभी थोड़ा और समय लेने वाला है ये, तो थोड़ा इंतज़ार कर लेते हैं। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन आ चुका है, theme has been update correctly. अब हमारा काम ख़त्म हो जाता है। गो टू पेज पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए अभी भी ये थीम एक्टिव भी करना होगा। आप आप एक्टिव पर क्लिक करते ही आपका काम ख़त्म हो जाता है। फिर से हम अपनी वेबसाइट पर चलते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं।
तो दोस्तों जैसे ही रिफ्रेश किया आप देख सकते हैं मेरी वेबसाइट की थीम अपडेट भी हो गई और साथ में किसी तरह का कोई चेंज नहीं हुआ। तो दोस्तों इस तरह से आप ओएस क्लास थीम को आसानी से।